मोदी सरकार की पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के ज़रिए रेलवे को अंतर्राष्ट्रीय रंग रूप देने की कोशिश शुरू हुई है तो यूपी सरकार भी ppp model से बस स्टेशनों को अंतर्राष्ट्रीय पहचान देने जा रही है। सरकार ने कुल 10 ऐसे शहरों को चुना है, जहाँ अब एयरपोर्ट जैसी सुविधाएँ परिवहन निगम देने जा रहा है। इसके लिए अब प्राइवेट पार्टनरशिप की खोज भी शुरू हो चुकी है।
एक निजी सहभागिता से हम अपने बस स्टेशनों का आधुनिकीकरण कराएँ, उनको मॉडर्नाइज करें और बिल्कुल जैसा आप कह रहे हैं एक इंटरनेशनल पैटर्न पर उसका रखरखाव भी सुनिश्चित किया जाए। इसके लिए प्रदेश के 10 बस स्टेशनों को शुरुआती दौर में प्रथम चरण में हमने चिन्हित किया है।
मुख्यमंत्री अखिलेश यादव की अध्यक्षता में कैबिनेट ने उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम के बस स्टेशनों को अपग्रेड करने की मंजूरी दी है। इन स्टेशनों पर प्रदेश सरकार के मुताबिक जन सामान्य को आधुनिक बस स्टेशन, साफ़ सुथरी यात्री सुविधाएँ, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स की सुविधा मिलेगी। तो दूसरी तरफ़ वित्तीय रूप से कमज़ोर परिवहन निगम की आय में भी इजाफा होगा।
बहुत बड़ा एरिया अब डेवलपर के पास में उपलब्ध होगा। उस पूरे एरिया में वो 45 प्रतिशत उपयोग कमर्शियल कर सकता है। उस 45 प्रतिशत जो स्पेस निकालेगा उस कमर्शियल एरिया पे कोई इम्पैक्ट फीस भी जो है नहीं ली जाएगी। इसमें मल्टीप्लेक्स भी बना सकता है वो, ऑडिटोरियम, सिनेप्लेक्स।
ppp model पर परिवहन निगम के बस स्टेशनों के विकास के लिए आगरा, कौशाम्बी, गाजियाबाद, कानपुर देहात, अलीगढ़, कानपुर, लखनऊ और इलाहाबाद के अलावा मेरठ को भी पायलट प्रोजेक्ट के लिए चुना गया है। इन पर कुल 1940 करोड़ रुपए खर्च होने का अनुमान है। सरकार की इस व्यवस्था से जर्जर हालात में पहुँच चुकी बस सेवा को एक नई पहचान मिल सकेगी। अभिषेक पांडे, APN, लखनऊ।